आज काल का मायू के युवाओं में एक बहुत बुरी आदत देखने को बहुत मिलती है वो है स्मोकिंग यहां तक की स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे भी आजकल इस आदत में लिप्ट हो गए है अगर इस बात पर गौर किया जाए कि आखिर लोग सिग्रट पीना शुरू क्यूं करते हैं इसकी शुरूवात यंग आगे से होती है जब लोग सिर्फ मौजमस्ती के लिए दोस्तों के साथ धूमरपान करना शुरू करते हैं जो धीरे धीरे मौजमस्ती से शुक और फिर लप में जब दील हो जाती है कुछ लोग ऐसे भी है जो केवल गलत फेहमी में आकर इसे पीना शुरू करते हैं उनके मन में यह धारणा बन जाती है कि सिग्रट पीने से टेंशन दूर होता है जो कि बिलकुल गलत है लोगों को इस बात की जानकारी होती है कि यह कैंसर जैसा घातक रोग को जन देता है इसके बावजुद भी उन्हें इस बात का कोई दर नहीं और वो बिंदास होकर इसे पीते हैं स्मोकिंग हमारे शरीर के लिए हानिकारक है इसे बताने के यह सरकार हर संभव प्रयास करती है अनेक संदेश डेली हमारे सामने आते हैं जिसमें धूमपरान को छोड़ने या इससे बचने के बारे में बताया जाता है यहां तक की सिगरेट के पैकेट पर भी बड़े बड़े अक्षरों में लिखा होता है कि यह आपके स्वस्त के लिए बहुत नुकसान दे है लेकिन फिर भी इन साब को नजर अंदाज करते हुए लोग ऐसा करते हैं बहुत से ऐसे लोग भी है जो इसे छोड़ना चाहते हैं लेकिन छोड़ने ही पते हैं आज हम आपको कुछ उपाए बताने वाले है जो आपको मदद करेंगे तो आए जानते हैं हर वर्ष 31 माई को विश्व तंबाकु निशेद दिवस वर्ल्ट नो टबाकोडे के रूप में मनाया जाता है और अवे ने इस लेन के लिए कई प्रोग्राम भी चलाए जा रहे है विश्व स्वास्त संगठन की 2014 की एक रिपोर्ट के अनुसार धूमरपान और डिमेंशिया में संबंध है और विश्व में अल्जाइमर के रोगियों में 14 प्रतिशत वो लोग श्मित होते हैं जो धूमरपान करते हैं इस रिपोर्ट में आगे बताया गया की डिमेंशिया का संबंध हर प्रकार के धूमरपान से है जैसे तंबाकू, बीढी, सिगरेट, सिगार, पाइप, रोल योरोन, शीशा, हुका और यहां तक की सिगरेट के धुए के संबर्क में आने से भी यह कई रोगों को जन्म देत हैं, ऐसा करने से सफलता जल्दी मिलती है, यहां भी आपको ऐसा ही करना है और संकल्प लेना है कि मुझे अब धूमरपान छोड़ना है, क्यूंकि किसी और के बार-बार कहने से ऐसा नहीं हो सकता, आपको ही मन में ठानना होगा कि बास अब बहुत हुआ और मुझे अब यह नहीं करना है, शुरुआत में आपको कठिनाई होगी, मन विचलिद भी होगा, लेकिन पुनहा आपको अपने संकल्प को याद करना होगा, हम आपको एक आसान उपाय बता रहे है, जब भी आपको ऐसा लगे कि सिगरेट की तलब लग रही है, तो आप पीड़ी या सिगरे को अपने अंगूठे और तरजनी उनली में कस कर दबा लें और किसी कुडे दान के पास जाए, फिर सिगरेट को जलाए और उस कुडे दान में डाल कर ऊपर से पानी डाल दें, निरंतर एक महता कैसा ही करें, यह एक ऐसा तरीका है जो आपकी बहुत मदद करेगा धूमरप किसी भी नशे को छोड़ना इतना आसान नहीं होता है और नहीं आप इसे एक दम छोड़ सकते हैं, इसलिए दीरे दीरे करके इसकी मात्रा को काम करें, जैसे अगर पिगले आप दिन में दस सिगरेट पीते हैं तो अगले दिन साथ ही पिए, फिर अगले दिन पांच, फिर और फिर एक सिगरेट पर आ जाए और फिर धीरे धीरे इससे दुरी बनाना शुरू करें, अगर पहले आप अपने पैकेट रखते थे तो अब आप ऐसा न करें, एक लिंड दो सिगरेट ही अपने पास रखें, ऐसे लोगों को नजर अंदाज करें, जिनके साथ बैठ कर आ ज्यादा धूमरपान करते हैं, गुलक बनाये यह भी एक अच्छा तरीका है, जब भी आपको सिगरेट पीने की तलब लगे तो आप टॉफी या चॉकलेट खा लें और जो पैसे आप सिगरेट के लिए खर्च करते थे उसे एक गुलक में डालते रहे तथा उसे घर के किस दूसरे सदसे को दे दे, जब आप महीने के अंत में गुलक खोल कर देखेंगे तो आप पाएंगे कि आपके कितने पैसे बचा लिये हैं, जिसकी आपने कलपना भी नहीं की होगी, फैमिली और दोस्तों की मदद लें अगर आप सच में धूमरपान छोड़ना चाहते हैं त पूटखा आदी छोड़ चुके हैं और वो इसके सावन के लिए आप पर दवाव न डालें, ऐसा करने से आपका विश्वास खुद पर बहुत बढ़ेगा, इसके अलावा घर के सदस्यों की फटो या जो भी आपके लिए बहुत माईने रखता है, उसकी तस्वीर अपने स प्रणा सत्कि छो, क्माई बहुत माईने मेद को लोग।